सुप्रभात बच्चों, मैं शैलेंद्र कुमार उर्फ सोनू, हमारे YouTube channel GSS Education में आपका स्वागत है। आज हम अपने चैनल का पहला लेक्चर लेने जा रहे हैं। पहला अध्याय होगा हिंदी विषय कक्षा छः सात आठ हिन्दी व्याकरण। आइए देखते हैं पहला अध्याय। आज हम पढ़ेंगे भाषा के बारे में। भाषा क्या है? भाषा अपने विचारों या अभिव्यक्ति के आदान प्रदान का माध्यम भाषा कहलाता है। इट मीन्स जो आपके मन में विचार हो या मेरे मन में विचार हो, उन विचारों को हम आपसे और आप हमसे व्यक्त कर सके, बता सके, कह सके, तो इसको व्यक्त करने के लिए जिन माध्यमों का हम उपयोग करते हैं उन्हीं को हम भाषा कहते हैं। साधारण तौर पे अगर उदाहरण देखें तो दुनिया में कई भाषाएं हैं, हज़ारों की संख्या में भाषा है, जिनमें से हिंदी भाषा, संस्कृत भाषा, अंग्रेजी, उर्दू, अरबी, ढेर सारी भाषाएं हैं। अब इन भाषाओं को व्यक्त करने का जो प्रकार होता है वो तीन प्रकार से होता है। यहाँ पे आपने देखा होगा, लिखा है भाषा व्यक्त करने के प्रकार। ये तीन प्रकार, एक मौखिक, दूसरा सांकेतिक और तीसरा लिखित भाषा। मौखिक भाषा वो भाषा कहलाती है जो हम बोलकर किसी दूसरे से व्यक्त करते हैं। जैसे अभी मैं आपके सामने इन लिखे हुए शब्दों को बोलकर व्यक्त कर रहा हूँ, बता रहा हूँ, समझा रहा हूँ, तो इस तरीके को हम मौखिक भाषा कहते हैं। यदि आपको कोई प्रश्न पूछना हुआ, आपके मन में कोई प्रश्न आया और आप चाहते हैं कि अपने अध्यापक से उस प्रश्न को पूछे, तो आप बोल करके जब उस प्रश्न को पूछते हैं तो वो जो बोलने का तरीका है उसी को हम मौखिक भाषा कहते हैं। दूसरा है सांकेतिक भाषा, इसे हम संकेत की भाषा कहते हैं। आपने अनुभव किया होगा, देखा होगा बचपन में या फिर अपने कक्षा में, कभी अध्यापक आपसे कोई प्रश्न करता है तो आपको इशारे से खड़ा करता है इस तरीके से, और आप समझ जाते हो कि सर हमको खड़ा होने के लिए बोल रहे हैं। फिर प्रश्न पूछने के बाद जब आप जवाब देते हो तो आपको इशारा करते हैं और आप समझ जाते हो कि हमें बैठने के लिए कह रहे हैं। ये हो गया सांकेतिक भाषा। बचपन में कभी हम बच्चे को बुलाते हैं अपने पास ये इशारा करके, तो बच्चा समझ जाता है कि हमको बुलाया जा रहा है। तो इन तरह की भाषाओं का जो प्रयोग है उसे हम सांकेतिक भाषा कहते हैं। कभी आपसे कोई प्रश्न पूछता है, आपको नहीं आता है तो आप सर हिला देते हो, सामने वाले को समझ में आ जाता है कि इस बच्चे का जवाब है नहीं। तो इस तरह की भाषा को हम सांकेतिक भाषा कहते हैं। तीसरा है लिखित भाषा। लिखित भाषा क्या है? अब यहाँ पे ढेर सारे शब्द लिखे गए हैं। लिख करके इन बातों को मैं आपको बताने का प्रयास कर रहा हूँ। मैंने लिखा, आप पढ़ रहे हैं, समझ रहे हैं। तो ये जो तरीका हुआ, ये जो माध्यम हुआ, इसे को हम लिखित भाषा कहते हैं। ये तीन प्रकार होते हैं किसी भी भाषा को व्यक्त करने का। ये थी भाषा। अब हम देखते हैं कुछ विशेष पॉइंट। पहला पॉइंट आपको देखने को मिलेगा, विशेष बिंदु, भारत की राष्ट्रीय भाषा के रूप में हिंदी को मान्यता प्राप्त है। मतलब भारत की राष्ट्रीय भाषा हिंदी कहलाती है। दूसरा आप देख रहे हैं, हिंदी की जो लिपि है, लिखने का जो तरीका है, उसको हम कहते हैं देवनागरी लिपि। हमारी जो देववाणी है भारतीय साहित्य की संस्कृत, वो भी देवनागरी लिपि में लिखी गई है। इस तरह से सभी भाषाओं की अलग-अलग लिपियाँ होती हैं। हम बड़ी कक्षाओं में चलकर इनको जानने और सीखने का प्रयास करेंगे। अभी आप इतना जानें कि हिंदी की जो लिपि है वो देवनागरी लिपि है। अगले पॉइंट में देखिए, भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में 22 भारतीय भाषाओं का उल्लेख है। यानी अभी आपके मन में एक सवाल आया होगा कि ये आठवीं अनुसूची क्या है। तो अभी आप जब नागरिक शास्त्र पढ़ेंगे तो नागरिक शास्त्र में संविधान एक चैप्टर होता है, एक अध्याय होता है संविधान के बारे में, उसमें हम पढ़ते हैं। तो संविधान में अनुच्छेद, भाग और अनुसूचियां होती हैं। तो कुल वर्तमान में बारह अनुसूचियां हैं, वैसे तो मूल संविधान में आठ अनुसूची थी। तो आठवीं अनुसूची में जो भाषाओं का उल्लेख है वो बाईस भाषाओं का उल्लेख है। ये विशेष बिंदु है। अब आगे हम जानते हैं कि इन भाषाओं को किस माध्यम से हम समझते हैं या सीखते हैं। उस माध्यम का नाम है व्याकरण। अब हम व्याकरण पढ़ने के लिए आगे की तरफ बढ़ते हैं। आइए दोस्तों देखते हैं व्याकरण क्या है। व्याकरण किसे कहते हैं? व्याकरण किसी भी भाषा को सीखने का माध्यम व्याकरण कहलाता है। यानी किसी भाषा का संपूर्ण ज्ञान अर्जित करना, ज्ञान को अर्जित करने में जो भी चीज़ें हम सीखते हैं उन सारे चीज़ों को व्याकरण का नाम दिया गया है। तो व्याकरण के यहाँ पे हमें तीन भेद देखने को मिलते हैं, तीन विभाग देखने को मिलते हैं। पहला विभाग है वर्ण विभाग, जिसे हम अक्षर के नाम से भी जानते हैं। दूसरा विभाग है शब्द विभाग और तीसरा विभाग है वाक्य विभाग। ये तीन डिपार्टमेंट है, तीन विभाग है व्याकरण के।
जिसमें वर्ण क्या है, वर्ण किसे कहते हैं? वर्ण ध्वनि या बोली, जो अभी मैं बोल रहा हूँ आपके सामने, इसे हम ध्वनि या बोली का नाम दे सकते हैं। ध्वनि की मूल इकाई जिसके खंडन अर्थात टुकड़े न किए जा सके, उन्हें हम वर्ण कहते हैं। यहाँ पे आप कुछ एग्जाम्पल देख रहे हैं, उदाहरण अ, आ, इ, उ, क, ख, ग, घ, ये सब क्या हैं? वर्ण कहलाते हैं। इन्हें हम अक्षर भी कहते हैं। इनके हम टुकड़े नहीं कर सकते हैं, इनको अलग नहीं कर सकते हैं। जैसे कि अगर आप बात करें, यहाँ पे अगर हम लिखे हैं क म, तो कम को हम अलग कर सकते हैं क धन म, लेकिन हम क को अलग नहीं कर सकते हैं, ये बिल्कुल स्वतंत्र है, इसलिए इसको हम क्या कहते हैं? वर्ण कहते हैं। उसी तरीके से आप अ देखिए, आ देखिए, जितने भी स्वर हैं वो सब क्या कहलाएंगे? वर्ण कहलाएंगे। अब आगे हम देखेंगे वर्ण के भी भेद होते हैं। वर्ण के कितने भेद होते हैं? वर्ण के दो भेद होते हैं। पहला स्वर होता है और दूसरा व्यंजन। अब हम आगे स्वर या व्यंजन क्या होते हैं इसके बारे में जानेंगे। आइए बच्चों देखते हैं अब हम स्वर। स्वर किसे कहते हैं? ऐसे वर्ण जिसके उच्चारण में किसी अन्य वर्ण की सहायता नहीं ली जाती, वे स्वर कहलाते हैं। ऐसे वर्ण जिनके उच्चारण में किसी अन्य वर्णों की सहायता नहीं ली जाती, वो स्वर कहलाते हैं। स्वरों की कुल संख्या ग्यारह होती है और स्वरों के दो भेद होते हैं। मुख्य रूप से इसके दो भेद होते हैं। पहला भेद ह्रस्व या लघु स्वर, इसका एक और नाम मूल स्वर भी इसे कहा जाता है। ह्रस्व या लघु इसको छोटा कहा जाता है, इसका अर्थ छोटा होता है। दीर्घ स्वर इसको बड़ा कहा जाता है। जब आप व्याकरण के आगे भी अध्याय में पढ़ेंगे, जब आपको छंद का प्रयोग करना होगा तो वहाँ पे एक मात्रिक और दो मात्रिक आपको सिखाया जाएगा। तो लघु को आप एक मात्रिक समझिए और दीर्घ को द्विमात्रिक समझिए। अब हम देखते हैं लघु स्वर में कौन-कौन से स्वर आते हैं। अ, इ, उ, ऋ, ये चार स्वर लघु या ह्रस्व स्वर कहलाते हैं। बाकी आ, ई, उ, ए, ऐ, ओ, औ, यहाँ पे हम सात स्वर देखते हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। ये सातों स्वर दीर्घ स्वर कहलाते हैं, अर्थात ये द्विमात्रिक स्वर भी कहलाते हैं। इसका मतलब क्या है, हम इसे इस प्रकार समझते हैं। जैसे अ, इ, उ, ऋ, इन चारों को बोलने में जितना समय लगता है, उसी का दो गुना समय आ, ई, उ, ए, ऐ, ओ, औ इन स्वरों को बोलने में लगता है। तो यहाँ पे अ के तुलना में आ को बोलने में दो गुना समय लगता है, इसलिए इसे हम दीर्घ स्वर या द्विमात्रिक स्वर भी कहते हैं। तो आशा करते हैं कि आपको समझ में आया होगा। अब एक विशेष चीज़ हम देखते हैं। हमने यहाँ पे पढ़ा स्वरों की कुल संख्या ग्यारह होती है। बचपन में आपको पढ़ाया जाता है तेरह। वो तेरह स्वर नहीं बल्कि मात्राएं होती हैं। छंदों में जब हम मात्राओं का प्रयोग करते हैं तो वहाँ पे मात्राएं तेरह होती हैं। वो दो मात्राएं कौन सी होती हैं जो कि स्वर की श्रेणी में नहीं आती हैं? वो दो मात्राएं होती हैं अनुस्वार और विसर्ग, जिन्हें हम अयोगवाह के नाम से जानते हैं। आप यहाँ नीचे देख पा रहे होंगे, यहाँ पर लिखा है अंग, इसे हम अनुस्वार कहते हैं, अह इसे हम विसर्ग कहते हैं। इन दोनों को मिश्रित रूप से मिला जुला कर अयोगवाह कहा जाता है। अंग और अह को अयोगवाह कहा जाता है। ये दोनों स्वर की श्रेणी में नहीं आते हैं, इन्हें हम मात्रा की श्रेणी में रखते हैं। छंद में जब हम प्रयोग करेंगे तो आपको बताएंगे कि ये किस प्रकार की मात्रा होती है। कुछ विशेष चीज़ आप यहाँ पे देख रहे हो, लिखा है दीर्घ स्वर और संयुक्त स्वर। आप एक चीज़ देखेंगे, जो ह्रस्व और लघु स्वर है इसे हम मूल स्वर के नाम से जानते हैं। आपसे प्रश्न अगर पूछा जाए मूल स्वरों की संख्या कितनी है तो चार, अ, ई, उ और री। दीर्घ स्वरों की संख्या कितनी है तो आप कह सकते हैं सात, जो कि द्विमात्रिक के रूप में जाने जाते हैं। परंतु अब इसी को हम दो भागों में बांट रहे हैं दीर्घ स्वर को, एक दीर्घ स्वर और एक संयुक्त स्वर। दीर्घ स्वर में आ, ई, उ। आ का जो निर्माण हुआ है वो अ और अ इन दोनों को मिलाने से हुआ है, यानी अ प्लस अ बराबर आ। ठीक उसी तरह से इ प्लस इ बराबर ई, उ प्लस उ बराबर उ, यानी इनको दो बार मिलाने से बड़ा उ का निर्माण हुआ है। तो ये रहा हमारा दीर्घ स्वर। अब एक नाम आप यहाँ पे देख रहे होंगे संयुक्त स्वर। दो स्वरों को मिलाकर के बनाया गया स्वर संयुक्त स्वर कहलाता है। अ प्लस ई, इन दोनों के निर्माण से ए बना है, इन दोनों के संयोग से ए बना है। आगे आप संधि पढ़ेंगे जब व्याकरण में तो आपको इसका प्रयोग देखने को मिलेगा। तो इसे हम संयुक्त स्वर कहते हैं। अ प्लस ई मिलाकर हुआ ए, और अ प्लस ए मिलाकर ऐ, और अ प्लस उ मिलाकर ओ, और अ प्लस ओ मिलाकर औ।
ये हैं हमारे चार संयुक्त स्वर। चार संयुक्त, तीन दीर्घ, चार टोटल आपके स्वरों की संख्या हो गई ग्यारह। यानी यहाँ पे हमारे प्रश्न बनते हैं कि स्वरों की कुल कितनी संख्या है तो ग्यारह। अगर मात्राओं की बात की जाएगी तो तेरह, जिसमें दो और जुड़ जाते हैं, अंग और अह। अंग को अनुस्वार, अह को विसर्ग, दोनों को मिलाकर हम अयोगवाह कहते हैं। आज का ये चैप्टर यहीं पे हम क्लोज करते हैं। अब अगले के चैप्टर में, अगले अध्याय में।